दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Aman Techs यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि UTI पोर्टल से आप अपने पैन कार्ड के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, फिजिकल मेथड से पैन कार्ड बनाना अब पुराना हो गया है, अब आप डिजिटल मोड तरीके से अपने पैन कार्ड को बना सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑनलाइन ही घर बैठे आप ई के वाई सी के थ्रू अपना पैन कार्ड बना सकते हैं UTI पोर्टल से। दोस्तों, पैन कार्ड को बनाने के मेन दो पोर्टल हैं, एनएसडीएल और UTI. अगर आप एनएसडीएल से अपने पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अपने पैन कार्ड में करेक्शन करना चाहते हैं या फिर डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर रिप्रिंट करना चाहते हैं, तो इन सभी टॉपिक्स पे हमने यहाँ पे वीडियो बनाई हुई है। अगर आप एनएसडीएल पोर्टल से अपने पैन कार्ड में कुछ भी अपडेट करना चाहते हैं या फिर एनएसडीएल से अप्लाई करना चाहते हैं तो उन वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप UTI पोर्टल से कैसे डिजिटल मोड तरीके से अपने पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अपना पैन कार्ड कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो में आपको step by step complete process में दिखाने वाला हूं, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, UTI की साइट से अपना एक न्यू पैन कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको UTI की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। इस पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको पैन कार्ड से रिलेटेड सर्विसेज मिल जाती हैं UTI की। तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपने न्यू पैन कार्ड के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको PAN card for Indian citizen NRI का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक टू अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, apply for new PAN card, regenerate online PAN application, download bank PAN form 49 है। तो दोस्तों, जैसे कि आप ऑनलाइन अपना पैन कार्ड बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए apply for new PAN card form 49A वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड उसके बाद आपके सामने फॉर्म 49A का फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा फिजिकल मोड का। यहाँ पे दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद लास्ट में यहाँ पे आपको फॉर्म्स डाउनलोड करने के बाद उन्हें फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप ऑनलाइन ही ये सारा प्रोसेस करना चाहते हैं जिसके लिए कि आपको अलग से कोई फिजिकल फॉर्म को फिल करके यहाँ पे अपलोड करना ना पड़े, तो दोस्तों उसके लिए यहाँ पे आप डिजिटल मोड को सेलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद अगर आप यहाँ पे आधार ई के वाई सी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपनी मनपसंद की फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यानी कि आपकी जो आधार कार्ड पे आपकी फोटोग्राफ होगी वही फोटोग्राफ आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगी। एंड यहाँ पे अगर आप ओनली ई साइन को सेलेक्ट करते हैं तो इसमें आप अपनी मनपसंद की फोटोग्राफ और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं और आपके पैन कार्ड पे आपकी मनपसंद फोटोग्राफ और सिग्नेचर आएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो है मैं आपको आधार ई के वाई सी वाला प्रोसेस जो है वो दिखाने वाला हूँ। उसमें जो है ई साइन भी यहाँ पे ऑलरेडी सेलेक्टेड रहता है। हम जो है अपने आधार कार्ड की ही फोटोग्राफ चाहते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपनी मनपसंद की फोटोग्राफ और सिग्नेचर को कैसे अपलोड करना है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बता दूंगा। ये दोनों ही प्रोसेस जो है मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे डिजिटल मोड को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टेटस ऑफ द एप्लीकेंट. तो दोस्तों यहाँ पे ये ऑलरेडी इंडिविजुअल सेलेक्टेड रहेगा और यहाँ पे आप इस पे क्लिक नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमने आधार बेस्ड ई के वाई सी ऑप्शन को यहाँ पे सेलेक्ट किया है। अगर आप इसे यहाँ पे अनटिक कर देते हैं तो यहाँ पे जो है आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप आधार ई के वाई सी या फिर ई साइन मोड के थ्रू जो है यहाँ पे अपना पैन कार्ड अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे ये इंडिविजुअल ऑलरेडी सेलेक्टेड हो जाएगा। तो दोस्तों जो है हम यहाँ पे इसे टिक रहने देंगे और यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्टेड है जो कि हमें ऑप्शन चाहिए। तो यहाँ पे जो है नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे पैन कार्ड मोड का। यहाँ पे जो है both physical PAN card and e PAN का ऑप्शन मिलेगा एंड ई पैन ओनली का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अगर आपको अपना physical PAN card and e PAN card चाहिए तो यहाँ पे आप फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे सभी को फिजिकल पैन कार्ड चाहिए होता है तो आप इसे ही सेलेक्ट कीजिएगा एंड उसके बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपका एक रेफरेंस नंबर यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। इस रेफरेंस नंबर के थ्रू जो है अगर आप किसी एरर की वजह से लॉग आउट हो जाते हैं तो इससे आप फिर से लॉगिन कर सकते हैं और उसी स्टेप से जो है आप कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो है इस रेफरेंस नंबर को आपको कॉपी करके अपने पास रख लेना है एंड ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे ये सारे स्टेप्स जो है आपको यहाँ पे कंप्लीट करने हैं। फर्स्ट है यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स का, जिसमें कि आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है। यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको सेलेक्ट नेम टाइटल का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना टाइटल जो है वो सेलेक्ट कर लेना है, कुमारी, श्री, श्रीमती। तो जो भी आपका टाइटल है उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद जो है जो आपका नेम है वो आपको सबसे पहले लास्ट नेम यानी कि सर नेम एंटर करना है एंड उसके बाद आपको फर्स्ट नेम एंटर करना है और अगर आपके नेम में मिडल नेम है तो वो आप मिडल नेम में एंटर करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नेम ऑन कार्ड का ऑप्शन मिलेगा। आप अपने पैन कार्ड पे कौन सा अपना नेम चाहते हैं तो वो नेम आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। एंड उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा have you been known by any other name. अगर आप किसी और नेम से भी जाने जाते हैं तो वो आप यहाँ पे येस और नो के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे अपना नेम एंटर कर सकते हैं। अगर आप येस करते हैं तो आपको किस नेम से जाना जाता है वो आप यहाँ पे नेम एंटर करेंगे। अगर आपका कोई और नेम नहीं है तो आप नो के ऑप्शन पे टिक कर देंगे। एंड उसके बाद जो है आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना जेंडर जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करनी है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो कैलेंडर आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों रेजिडेंस का एड्रेस जो है वो ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा। दोस्तों यहाँ पे जो है आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक नहीं होगा क्योंकि आपने आधार ई के वाई सी को सेलेक्ट किया है, जिसमें कि आपको यहाँ पे एड्रेस एंटर करने की जरूरत नहीं है। जो भी आपके आधार कार्ड पे आपका एड्रेस है, जो भी आपके आधार कार्ड पे आपकी डिटेल्स हैं, वही फेच कर ली जाती हैं और उसी एड्रेस पे जो है आपका फिजिकल पैन कार्ड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक नहीं होगा एंड उसी के साथ रेजिडेंट स्टेट के ऑप्शन के नीचे भी आप क्लिक करेंगे, क्लिक नहीं होगा।
तो यहाँ पे आपको इन ऑप्शंस को छोड़ देना है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको एप्लीकेंट आधार डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे आधार नंबर एंटर कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे री एंटर आधार नंबर का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको फिर से अपना आधार नंबर इस बॉक्स में एंटर कर देना है और ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको एनरोलमेंट आईडी को ब्लैंक छोड़ देना है और नीचे आपको यहाँ पे नेम एज पर आधार का ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपके आधार कार्ड पे जो भी आपका नेम है वो एंटर कर देना है एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको अपनी डॉक्यूमेंट डिटेल्स यहाँ पे एंटर करनी है। आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा which of this documents are you submitted as an identity proof. तो यहाँ पे आप आइडेंटिटी प्रूफ के लिए कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पे सबमिट करने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे कि आपने आधार कार्ड को सेलेक्ट किया था, आधार ई के वाई सी के थ्रू जो है आप पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे Aadhaar card issued by U I D का ऑप्शन जो है वो सेलेक्टेड रहेगा। एंड यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में भी आपका आधार कार्ड सेलेक्टेड रहेगा, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में भी आपका आधार कार्ड ही सेलेक्ट रहेगा। अब आपको सिंपल नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा कॉन्टैक्ट एंड पेरेंट डिटेल्स का। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले कॉन्टैक्ट डिटेल्स एंटर करनी है। आपको यहाँ पे टेलीफोन आईएसडी कोड में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इंडिया अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है एंड एरिया एसटीडी कोड को आपको खाली छोड़ देना है और टेलीफोन मोबाइल नंबर में आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। और दोस्तों मोबाइल नंबर आपको वही एंटर करना है जो कि आपके आधार कार्ड से लिंक्ड होगा। एंड उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देनी है और नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे अब आपको पेरेंट डिटेल्स एंटर करनी है। दोस्तों पेरेंट डिटेल्स में यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना फादर्स का नेम एंटर करना है। जो भी आपके फादर्स का नेम है, जो आप नेम यहाँ पे अपने फादर का एंटर करेंगे वही आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आएगा। तो फादर का नेम आपको कैसे एंटर करना है, सबसे पहले आपको उनका लास्ट नेम यानी कि सर नेम एंटर करना है। उसके बाद आपको फर्स्ट नेम एंटर करना है एंड यहाँ पे अगर उनका मिडल नेम है मिडल नेम में एंटर कर देंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे मदर्स नेम का ऑप्शन मिलेगा। मदर्स नेम जो है वो ऑप्शनल है। अगर आप अपने पैन कार्ड पे अपने फादर्स का नेम ही चाहते हैं तो आपको मदर्स नेम एंटर करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप अपने पैन कार्ड पे मदर्स का नेम चाहते हैं तो आपको मदर्स नेम भी एंटर कर लेना है। एंड उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा select parent name on card, यानी कि आप अपने पैन कार्ड पे किन का नेम चाहते हैं, मदर्स नेम या फिर फादर्स नेम, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। हम फादर्स नेम चाहते हैं उसे हम सेलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है select the check box for parent details to be provided, आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप इसी पेज पे आएंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको पेरेंट डिटेल्स में यहाँ पे नो का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपल इसे नो कर देना है, यानी कि आप अपने फादर्स का नेम ही चाहते हैं, मदर्स का नेम नहीं चाहते हैं। अगर मदर्स का चाहते हैं तो आपको येस के ऑप्शन पे टिक करना है। तो हम फादर्स का चाहते हैं इसलिए हमने यहाँ पे नो को टिक कर दिया है। एंड उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
तो नेक्स्ट ऑप्शन हमारे सामने आ जाएगा एड्रेस डिटेल्स का। अब हमें यहाँ पे एड्रेस डिटेल्स एंटर करनी है। तो दोस्तों जैसा कि हमारी जो एड्रेस डिटेल्स हैं वो यहाँ पे आधार कार्ड से ले ली गई हैं, तो यहाँ पे जो है हमें एड्रेस डिटेल्स एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक नहीं होगा। यहाँ पे बताया भी गया है कि details will be captured based on Aadhaar details. तो यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अब आपको यहाँ पे ऑफिस एड्रेस डिटेल्स एंटर करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपने जो है आधार ई के वाई सी के थ्रू अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको सोर्स ऑफ इनकम पूछा जाएगा। तो जो भी आपका सोर्स ऑफ इनकम है उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अगर कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो नो इनकम के ऑप्शन पे टिक कर देना है। और यहाँ पे अलर्ट देखने को मिलता है तो ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड उसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन होगा अदर डिटेल्स का। अदर डिटेल्स में जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रिप्रेजेंटेटिव एसएसए एड्रेस डिटेल्स। दोस्तों अगर आपकी एज 18 साल से कम की है और आप अपने पेरेंट्स के बिहाफ पे अपने पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसे में जो है आपको इन डिटेल्स को एंटर करना है, अपने पेरेंट्स के डिटेल्स को। अगर आपकी एज 18 साल से ज़्यादा है तो आपको इस ऑप्शन को यहाँ पे खाली छोड़ देना है, यहाँ पे आपको इसे फिल नहीं करना है। आपको नीचे ये ऑप्शन मिलेगा do you hereby declare that whatever stated above is true in the capacity of. तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कैपेसिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे हिमसेल्फ हर सेल्फ को सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा वेरीफाइड नेम में एंड उसके बाद आपको वेरीफाई प्लेस में अपना वेरीफाई प्लेस जो भी आपका एरिया है उसे एंटर कर देना है एंड नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा जो कि लास्ट स्टेप है डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे जिसमें कि आपको आधार कार्ड को अपलोड करना रहता है, तो आप आधार ई के वाई सी के थ्रू ही यहाँ पे जो है अपने पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं। उसके लिए आपको आधार कार्ड को भी अपलोड करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं details will be captured based on Aadhaar details and उसके बाद जो है आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे जो है आप अपनी मर्जी का जो फोटोग्राफ है वो भी यहाँ पे अपलोड नहीं कर पाएंगे एंड सिग्नेचर भी यहाँ पे अपलोड नहीं कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि अगर आप ओनली ई साइन को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे जो है आपको एप्लीकेंट फोटो फाइल का ऑप्शन जो है यहाँ पे चूज फाइल का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। आप अपनी मर्जी का फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड कर पाएंगे, आप अपनी मर्जी के सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड कर पाएंगे और यहाँ पे जो है जो भी आपको डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल रही हैं जिसमें कि आपको आधार को सेलेक्ट करना होता है, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ में, एड्रेस प्रूफ में, आइडेंटिटी प्रूफ में, तो यहाँ पे ये ऑप्शन भी इनेबल हो जाएंगे, उनमें भी आपको आधार कार्ड को ही सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपने फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड कर देना है। अगर आप ई साइन के थ्रू कर रहे हैं, हम आधार ई के वाई सी के थ्रू कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमारे आधार कार्ड पे जो भी हमारा फोटोग्राफ होगा वही हमारे पैन कार्ड पे प्रिंट होके आएगा, लेकिन सिग्नेचर जो है यहाँ पे पैन कार्ड पे नहीं आएंगे। तो दोस्तों अगर आप सिग्नेचर भी चाहते हैं तो आपको ई साइन का ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद जो है सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद लास्ट स्टेप जो है यहाँ पे आपको सिंपल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपकी सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आपको सिंपल यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको पेमेंट करनी है, मेक पेमेंट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे यूटीआई के ऑनलाइन पेमेंट गेटवे पेज पे। यहाँ पे जो है 106.9 यानी कि 107 रुपीज़ की पेमेंट करनी है। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है और बिल डेस्क के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको कंफर्म पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके सामने पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको net banking, credit, debit card, QR code, wallets, UPI के थ्रू जो है आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप सिंपल क्यूआर कोड को स्कैन करके या फिर अपनी वर्चुअल आईडी यानी कि यूपीआई आईडी को एंटर करके भी पेमेंट कर सकते हैं। सिंपल आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है किस तरीके से आप पेमेंट करना चाहते हैं। जैसे ही आप पेमेंट सक्सेसफुली कर देंगे तो आपको कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है और आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे नेक्स्ट पेज पे। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको Aadhaar base OTP for fetching e KYC details का पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ओटीपी एंटर करना है। दोस्तों आपने जो भी अपना आधार कार्ड एंटर किया है उसके साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है उस पर एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पे आप एंटर करेंगे और नीचे आपको कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके और नीचे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा आधार डिटेल्स का। यहाँ पे आपको एओ कोड डिटेल्स एंटर करनी है, यानी कि आपका area code, AO type, range code, AO number क्या है तो वो आपको कहाँ से मिलेगा। दोस्तों जैसे कि आपने अपना आधार नंबर एंटर किया है तो यहाँ पे जो है उससे ये फेच कर लेता है। आपको सिंपल गेट डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको area code, AO type, range code, AO number देखने को मिल जाएगा। सिंपल जो है आपको यहाँ पे नीचे ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे जो है ये ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपकी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी resident address for PAN application की। आपको सिंपल नीचे अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और कुछ सेकंड्स के लिए आप वेट करेंगे, आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पे आपको ई साइन कंप्लीट करना है। ई साइन कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ पे आधार नंबर, वर्चुअल आईडी या फिर यूआईडी टोकन नंबर एंटर करना है। हम यहाँ पे अपना आधार नंबर को सेलेक्ट करके अपना आधार नंबर एंटर कर देंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे आधार ओटीपी को सेलेक्ट करना है और नीचे आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आप गेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पे आपको नीचे बॉक्स में एंटर कर देना है और नीचे आपको कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके और नीचे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो सक्सेसफुली आपका ई साइन भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे नेक्स्ट पेज पे। एंड यहाँ पे जो है आपको नीचे डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। और अगर आप इस फॉर्म को डाउनलोड करना चाहते हैं, सिंपल आप डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये सक्सेसफुली यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा और इस तरीके का आपको आपका फॉर्म देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर आप अपने पैन एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यूटीआई के होम पेज पे आएंगे। होम पेज पे आने के बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको ट्रैक पैन कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप अपना एप्लीकेशन कूपन नंबर या फिर पैन नंबर एंटर करके अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका स्टेटस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अगर आप डिटेल में जाना चाहते हैं कि कैसे आपको अपना स्टेटस चेक करना है, उसमें किस तरीके की डिटेल्स आपको शो होंगी, कैसे आपको उसे चेक करना है, वो जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.